नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Liso App के ऊपर। मैं Ajeet Phogat और आज फिर हम क्या पढ़ेंगे दोबारा से Biology के बारे में जो है। देखिए बच्चे, लास्ट टाइम क्या किया था हमने Biology के विषय के बारे में कि Biology का हमारा फर्स्ट टॉपिक हमने किया था सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में डिस्कस किया था। आज उस टॉपिक को बच्चे हम आगे बढ़ाएँगे। उस टॉपिक को हमने सर्कुलेटरी सिस्टम को चार भागों में डिवाइड किया था। फर्स्ट यानी कि ब्लड यानी रुधिर, सेकंड क्या बताया था बच्चे मैंने आपको हार्ट, हृदय के बारे में, थर्ड हमने बात की थी वेसल्स, वाहिकाएँ, और फोर्थ हमने बात किया था लिम्फ के बारे में। परिसंचरण तंत्र का जो टॉपिक है बच्चे, इसको मैंने यानी कि बेसिक ब्लड के बारे में हमारी बात चल रही थी, ब्लड के टॉपिक को हम आगे बढ़ाएँगे बच्चे। ब्लड के बारे में हमने क्या किया था, सबसे पहले इनकी बेसिक पॉइंट किए थे ब्लड के बारे में, इसका पीएच मान, ब्लड का निर्माण कहाँ होता है बॉडी में, ब्लड यानी एक कनेक्टिव लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू के रूप में पाया जाता है बॉडी में, ठीक है। और इसके दो पार्ट हैं, ब्लड का 55% पार्ट प्लाज्मा बनाता है तो एक तरफ इसका 45% पार्ट कौन बनाता है, यानी कि ब्लड कार्पल्स। देखिए बच्चे, कल हमने बात की थी किसके बारे में, ब्लड के दोनों पार्ट्स के बारे में बात की थी, एक प्लाज्मा और ब्लड कार्पल्स। तो ब्लड कार्पल्स का टॉपिक हमारा शुरू था जिसमें आरबीसी के बारे में हमने डिस्कस किया था। आज हम बच्चे बात करें, बात करने जा रहे हैं किसके बारे में, डब्ल्यूबीसी के बारे में। डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट यानी कि ब्लड के चैप्टर को आज हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम टॉपिक के हार्ट के टॉपिक को डायग्राम बना के पहले समझेंगे, उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन साथ-साथ करेंगे। चलिए बच्चे, तो शुरू करते हैं। आज सबसे पहले हम लोग डब्ल्यूबीसी के बारे में। देखिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी यानी White, White blood cell या White blood corpuscle, Hindi में क्या बोलेंगे बच्चे, श्वेत रक्त कणिकाएँ इसको हिंदी में कहा जाता है। देखिए बच्चे, तो देखिए बच्चे, White blood cells के बारे में सबसे पहले मैं यहां पर बात करूं तो White blood cells का हमारी बॉडी में श्वेत रक्त कणिकाएं बोर्न कहां होती हैं, इनका जन्म कहां होगा, तो क्या बोलेंगे हम लोग बच्चे, यहां पर हम बोलेंगे इनका जन्म हमारे शरीर में कहाँ होता है? येलो बोन मैरो। किसमें होगा बच्चे? येलो बोन मैरो में इनका जन्म होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए बच्चे, यहां पर मैं बात करूं यानी कि येलो बोन मैरो में के बारे में, तो येलो बोन मैरो के बारे में बच्चे ध्यान रखिए आप इसके बारे में कि जो येलो बोन मैरो है, येलो बोन मैरो, इसमें मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था बच्चे, हम रिमाइंड करेंगे इस पॉइंट को। देखिए बच्चे, मैंने आपको बताया था कि जो बोन मैरो है, बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा, बच्चे बोन मैरो को हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट क्या है? Red bone marrow and second क्या है? येलो बोन मैरो, ठीक है। यानी कि अस्थि मज्जा के दो प्रकार हैं, लाल अस्थि मज्जा व पीली अस्थि मज्जा। बच्चे मैंने आपको बताया था कि ब्लड का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में। लेकिन अस्थि मज्जा का भी एक भाग है लाल अस्थि मज्जा व एक व पीली अस्थि मज्जा। इन दोनों में मैंने फर्क आपको ये बताया था बच्चे, यानी कि डिफरेंस क्रिएट किया था बोन मैरो के अंदर। सबसे पहली बात तो बोन मैरो क्या है? बोन मैरो हड्डी के बीच के गैप को बोलते हैं, यानी कि बोन मैरो क्या है? डिस्टेंस बिटवीन बोन, हड्डी के बीच का जो गैप होता है उसको हम अस्थि मज्जा कहते हैं, वहीं पर खून का निर्माण होता है, ठीक है। और ये बोन मैरो दो टाइप की होती है, यानी कि बोन में अस्थि मज्जा के दो प्रकार हैं बच्चे। There are two types of a bone marrow, first is red and other is a yellow bone marrow. अब रेड बोन मैरो जो लाल अस्थि मज्जा है, इसमें तो निर्माण रुधिर का निर्माण होता है, और रुधिर के निर्माण के साथ साथ इसमें आरबीसी व प्लेटलेट का निर्माण होगा, आरबीसी व प्लेटलेट का निर्माण। लेकिन जो पीली अस्थि मज्जा है बच्चे, इसमें डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है, ये अलग है। तो याद रखिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी का निर्माण बोन मैरो में होगा, लेकिन which bone marrow, किस बोन मैरो में, तो यहां पर येलो बोन मैरो में करेंगे बच्चे, ठीक है। दूसरी बात बच्चे, येलो बोन मैरो में एक पॉइंट मैंने आपको और भी बताया था कि फैट रिस्टोर, यहां पर क्या होता है, फैट रिस्टोर होगा, यानी कि वसा इकट्ठी होती है पीली अस्थि मज्जा में, ठीक है। चलिए, तो क्या बताया मैंने, सबसे पहला पॉइंट क्या हमारा कि श्वेत रक्त कणिकाएं यानी कि White blood cell, देखिए बच्चे, तो क्या है, इनका जन्म किसमें होगा? पीली अस्थि मज्जा में, पीली अस्थि मज्जा, यहां पर इनका जन्म होगा, ठीक है। उसके बाद अगर White blood cells के बारे में बात करूं मैं यहां पर, तो White blood cells का केमिकल नेम आपसे अगर पूछ ले वो, इसका केमिकल नेम इनकी रासायनिक नाम, तो इसका रासायनिक नाम क्या है? इसका रासायनिक नाम है ल्यूकोसाइट। क्या बोलते हैं इसको? ल्यूकोसाइट बोलते हैं, ठीक है। यानी it is also known as a leucocyte. WBC को एक और नाम से भी जानते हैं हम लोग, इसका नाम है ल्यूकोसाइट। इसको बोल सकते हैं साइंटिफिक नेम ऑफ डब्ल्यूबीसी या chemical name of a WBC, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चे मैंने क्या बताया है मैंने, ध्यान दीजिए आप, डब्ल्यूबीसी White blood cell, श्वेत रक्त कणिकाएं, इनका जन्म कहाँ होता है? येलो बोन मैरो में। बोल सकते हैं बोन मैरो, लेकिन which part of bone marrow? Yellow bone marrow, पीली अस्थि मज्जा में। और इनका रासायनिक नाम क्या है? ल्यूकोसाइट, ठीक है। अब देखिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पेन, इनकी लाइफ स्पैन अगर आपसे वो पूछ ले आपसे कि इनका लाइफ स्पेन कितना है, इनकी जीवन काल, जीवन काल, तो डब्ल्यूबीसी का जीवन काल दो से पांच दिन, इनकी टू से फाइव डेज हम बोल सकते हैं इसका डब्ल्यूबीसी का जीवन काल। दो से पांच दिन के बाद मृत्यु हो जाएगी डब्ल्यूबीसी की। और कहाँ होगी इसकी मृत्यु बच्चे, बात करूं यहां पर, यानी कि बोर्न तो कहाँ होती है? येलो बोन मैरो में। लेकिन ये अगर आपसे पूछ ले कि डब्ल्यूबीसी का ग्रेवयार्ड पैलेस कहाँ है, तो इनका ग्रेवयार्ड, इनकी कब्रगाह कहां बोलेंगे हम लोग बच्चे? इनकी कब्रगाह हमारे शरीर में कहां होती है? तो जैसे कि मैंने बताया था आरबीसी डेड कहां होती है? स्प्लीन में। आरबीसी कहां डेड होती है? स्प्लीन में। लेकिन डब्ल्यूबीसी हमारी बॉडी में यानी कि डेड कहां होगी? तो याद रखिए इसको हम लीवर में बोलेंगे, लीवर या ब्लड के अंदर स्पॉइल हो जाएंगी डब्ल्यूबीसी, ठीक है। तो क्या लिखेंगे यहां पर? लीवर यानी कि यकृत या ब्लड बोल सकते हैं, यहाँ पर डेड होगी क्या? डब्ल्यूबीसी, ठीक है। यकृत में डब्ल्यूबीसी का क्या होते हैं? डब्ल्यूबीसी की मृत्यु होती है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी का काम क्या है बच्चे? इसका काम क्या है? तो ये हमारे शरीर में क्या करती है? Increase immunity power, increase immunity power of human body, यानी कि मानव शरीर के, मानव शरीर का की रोग प्रतिरोधक क्षमता को, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसका मतलब क्या बच्चे? डब्ल्यूबीसी का काम क्या है? देखिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी ह्यूमन बॉडी में बॉडी की इम्यूनिटी पावर को इंक्रीज करेगा। क्या करेगा बच्चे? बॉडी की इम्यूनिटी पावर को भी इंक्रीज करेगा। यानी कि हमारे शरीर में अगर मान लीजिए कोई बीमारी हो जाती है तो उसके खिलाफ फाइट कौन करेगा? बॉडी के अंदर डब्ल्यूबीसी करता है, ठीक है। शरीर में कोई भी रोग होगा उसके विरुद्ध रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है, शरीर में इम्यूनिटी पावर को इंक्रीज करता है, बॉडी के इम्यून सिस्टम को भी क्या करेगा, क्या करेगा ये, यानी कि बॉडी की इम्यूनिटी पावर को इंक्रीज करता है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। कोई भी रोग होता है तो उसके खिलाफ डब्ल्यूबीसी फाइट करता है। लेकिन एक डिजीज है, इसका नाम है एड्स रोग, और एड्स डिजीज में क्या होता है, डब्ल्यूबीसी की इम्यूनिटी पावर वीक हो जाएगी। क्या हो जाएगी? वीक हो जाएगी, ठीक है। हाँ, यानी in case of AIDS disease decrease immunity power of a WBC. याद रखिए आप इस चीज में जो है, तो यहां पर मैं लिख सकता हूं नोट करके एक बात है क्या, कि एड्स रोग में, एड्स रोग में डब्ल्यूबीसी की रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या हो जाएगी बच्चे? कम हो जाती है। क्या हो जाती है? कम हो जाती है रोग प्रतिरोधक क्षमता, ठीक है। और ह्यूमन बॉडी में अगर पूछ ले आपसे कि average number, average number of डब्ल्यूबीसी। मानव शरीर में औसतन डब्ल्यूबीसी की संख्या, तो मानव शरीर के अंदर औसतन डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी पाई जाती है? तो याद रखिए बच्चे, औसतन डब्ल्यूबीसी की संख्या हमारे शरीर में 6000 से 11000 की मात्रा में पाई जाती है। ठीक है, मानव शरीर में औसत डब्ल्यूबीसी की संख्या यानी कि डब्ल्यूबीसी के नंबर हमारी बॉडी में कितने होंगे, यहाँ पर 6000 से 11000 के बीच में। ठीक है, चलिए बच्चे उसके बाद आगे बढ़े हम लोग। अब देखिए डब्ल्यूबीसी के टाइप्स के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पर, किसके बारे में? डब्ल्यूबीसी के टाइप्स के बारे में, यानी कि डब्ल्यूबीसी के कुछ यानी कि पार्ट्स हैं यहाँ पर, यानी कि डब्ल्यूबीसी के बारे में आपसे पूछ लेता है, यानी कि डब्ल्यूबीसी के प्रकार के बारे में। तो क्या है, यानी कि डब्ल्यूबीसी के पार्ट से हम यहाँ पर करते हैं, डब्ल्यूबीसी के फाइव पार्ट्स हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। अब एड्स के बारे में प्रश्न ये आ जाता है कई बार कि डब्ल्यूबीसी का वो कौन सा पार्ट है, कौन सी डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी की यानी कि कौन सी सेल, कौन सी कोशिकाएँ यानी क्या हो जाती हैं, मर जाती हैं किसमें, एड्स रोग में। तो टी लिम्फोसाइट, कौन सी सेल होंगी वो, टी लिम्फोसाइट। इस बात को ध्यान रखिए आप, शरीर के अंदर जब यानी कि एक यानी क्या है, मानव शरीर में अगर एड्स रोग हो जाता है तो डब्ल्यूबीसी की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, लेकिन डब्ल्यूबीसी की भी किस कोशिका की, टी लिम्फोसाइट की, यानी कि टी लिम्फोसाइट। तो डब्ल्यूबीसी की टाइप्स करते हैं यहाँ पर बच्चे, यानी कि इसको मैं एक बार रफ कर देता हूं एक बार। ये हमने बेसिक बात बताई है, डब्ल्यूबीसी का जन्म, डब्ल्यूबीसी की मृत्यु, इसका रासायनिक नाम, यानी कि इसका जीवन काल, शरीर में इनकी औसतन संख्या कितनी है, और ये शरीर शरीर में इनका कार्य क्या है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, वह एड्स रोग में डब्ल्यूबीसी की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। ये बेसिक पॉइंट के बाद अब हम बात करते हैं डब्ल्यूबीसी के बारे में, क्या इसके टाइप्स के बारे में बात करते हैं। देखिए बच्चे, तो क्या है बच्चे, बात करूं यहां पर मैं डब्ल्यूबीसी के टाइप्स के बारे में। तो देखिए आप ध्यान से यहां पर, White blood cell इसके टाइप्स। तो डब्ल्यूबीसी के टाइप्स हमारी बॉडी में कितने हैं? इनकी फाइव टाइप्स हैं इसके। इनकी डब्ल्यूबीसी की सेल्स के बारे में पूछ लेगा आपसे वो। डब्ल्यूबीसी की सेल कितने टाइप की हैं? डब्ल्यूबीसी में इनकी फाइव टाइप की सेल पाई जाती हैं इसमें। वो कौन सी कौन सी बच्चे ध्यान दीजिए आप यहाँ पर। सबसे पहले है किसका नाम? फर्स्ट है, हम बात करें किसके बारे में? मोनोसाइट। क्या लिखेंगे बच्चे? मोनोसाइट। डब्ल्यूबीसी का फर्स्ट टाइप है मोनोसाइट। सेकंड टाइप है इसका मोनोसाइट के बाद लिम्फोसाइट। क्या नाम है? लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट। थर्ड है बच्चे लिम्फोसाइट के बाद न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल। उसके बाद बात की जाए बच्चे यहां पर न्यूट्रोफिल के बाद बेसोफिल। बेसो बेसोफिल या बाइसोफिल हम बोलते हैं इसको बेसोफिल, ठीक है। और लास्ट पार्ट क्या है इसका? इंसेफिल, आइंसोफिल भी बोल सकते हैं, यानी कि आइंसोफिल। एसिनोफिल, ठीक है, यानी कि एसिनोफिल। देखिए बच्चे अभी यहां पर बात करूं यहां पर मैं यानी कि इन सब के बारे में, तो मोनोसाइट सबसे पहले बात करते हैं मोनोसाइट के बारे में। देखिए बच्चे मोनोसाइट डब्ल्यूबीसी का, डब्ल्यूबीसी का मोनोसाइट कितने परसेंट? दो से छह परसेंट भाग डब्ल्यूबीसी का कौन बनाता है? मोनोसाइट बनाता है बच्चे। वो उसके बाद लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट डब्ल्यूबीसी का 30 से 33 प्रतिशत भाग बनाने में सहायता करता है। उसके बाद बच्चे न्यूट्रोफिल ये डब्ल्यूबीसी का 50 से 60 प्रतिशत भाग बनाता है। बाइसोफिल बचा जाता है क्वेश्चन कि बाइसोफिल डब्ल्यूबीसी का कितने परसेंट भाग बनाता है, तो 0.5 परसेंट पार्ट बाइसोफिल, बेसोफिल इसका भी पार्ट बनाता है। और इनसे फिल कितना पार्ट बनाएगा इसका, तो यहां लिख सकता हूं मैं एक से दो प्रतिशत भाग, कितना, एक से दो प्रतिशत भाग कौन बनाएगा, यानी किसका, बिसिनोफिल, यानी कि सीनियोफिल इसका इतना पार्ट बनाता है। ठीक है, चलिए बच्चे अब आगे बढ़ते हैं इस, बा, इस बात के बारे में हम लोग। अब मैंने बच्चे देखिए इसके बारे में मैंने बात किसके बारे में की है, यानी कि लिम्फोसाइट के बारे में। किसके बारे में बात की है मैंने, लिम्फोसाइट के बारे में। देखिए बच्चे जो लिम्फोसाइट है ना, लिम्फोसाइट सेल के बारे में बात करूं मैं तो लिम्फोसाइट सेल का एक पार्ट है जिसका नाम है टी लिम्फोसाइट। क्या नाम है, T lymphocyte cell, T lymphocyte cell. जो टी लिम्फोसाइट कोशिका होती है, जो टी लिम्फोसाइट कोशिका पाई जाती है, इसको हम क्या बोलते हैं, it is a, it is a also called army of a human body, army of a human body. यानी कि टी लिम्फोसाइट को हम क्या बोलते हैं बच्चे, मानव शरीर का आर्मी, आर्मी यानी कि इसको कहा जाता है। ठीक है, मानव शरीर की आर्मी किसे कहा जाता है, टी लिम्फोसाइट को। आर्मी का मतलब क्या है, जो प्रोटेक्शन देता है, तो बॉडी को प्रोटेक्शन कौन देगा, टी लिम्फोसाइट। ठीक है, तो ध्यान रखिए बच्चे, देखिए मैंने अभी मैंने क्या बताया आपको, आप इनके एक पॉइंट के ऊपर इनकी नजर डालिए आप जो है, एड्स के अंदर यही सेल हमारी बॉडी में क्या हो जाती है, बॉडी में सेल कम हो जाती है। ठीक है, इसकी रोग प्रतिरोध क्षमता क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ये सेल मर जाती है एड्स रोग के अंदर जो है। ठीक है, हाँ, तो बच्चे देखिए क्या है, टी लिम्फोसाइट ही वह सेल है जिसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये एड्स रोग में ये कोशिकाएं एड्स रोग में टी लिम्फोसाइट कोशिका मर जाती है, जिससे कि डब्ल्यूबीसी की रोगों के खिलाफ लड़ने की क्षमता क्या हो जाएगी बच्चे, वो कम हो जाएगी। तो इस इस पॉइंट को आप ध्यान रखिए बच्चे, भाई इस पॉइंट के ऊपर आप इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, यानी कि कई बार आपसे एग्जाम्स में पूछा जा चुका है क्या कि देखिए बच्चे क्या बताया मैंने आपको कि एड्स रोग के अंदर यानी कौन सी सेल मरती है, टी लिम्फोसाइट, ठीक है। हाँ, यानी क्या बताया बच्चे मैंने, यानी कि एड्स में यही सेल मरती है। तो बच्चे देखिए ध्यान से, बाप आपसे क्वेश्चन पूछ चुका है एग्जाम से, वो क्या, यानी कि एड्स के अंदर इसी सेल के बारे में, और इसी को हम आर्मी ऑफ ह्यूमन बॉडी कहते हैं। क्या बोलते हैं, army of a human body जो है, मानव शरीर का आर्मी मैन, यानी किसे कहा जाता है, टी लिम्फोसाइट को जो है, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ध्यान रखिए इस चीज को मैंने, यानी कि आपको मैंने क्या बताया है बच्चे, ध्यान दीजिए कि एड्स रोग में क्या बताया बच्चे मैंने आपको, एड्स रोग के अंदर टी लिम्फोसाइट सेल बॉडी में क्या हो जाती है, वो कम हो जाती है, यानी कि मर जाती है, इसीलिए। और यही क्या है, देखिए डब्ल्यूबीसी का एक टाइप लिम्फोसाइट, और लिम्फोसाइट की कौन सी सेल, टी लिम्फोसाइट, ये एड्स में मर जाती है और इन्हीं को ह्यूमन बॉडी का आर्मी कहा जाता है, ठीक है। And it is also called army of a human body. चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं, तो टी लिम्फोसाइट को आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में आता है। उसके बाद चलते हैं बच्चे हम किसके बारे में, अब न्यूट्रोफिल और इनसेफिल के बाइसोफिल के बारे में बात की जाएगी। देखिए डब्ल्यूबीसी के बारे में क्वेश्चन बनता है कि डब्ल्यूबीसी का सबसे बड़ा हिस्सा वो किसका, कौन कौन बनाता है, न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल 50 से 60%। और कई बार क्वेश्चन आता है कि डब्ल्यूबीसी का सबसे कम पार्ट कौन बनाता है, तो बेसोफिल। बेसोफिल कितना, 0.5%। इस बात को भी यानी कि ध्यान दीजिए आप, सबसे ज्यादा डब्ल्यूबीसी का हिस्सा है न्यूट्रोफिल और सबसे कम छोटा हिस्सा कौन सा है, बेसोफिल। लेकिन यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए जिम्मेदार कौन होता है, लिम्फोसाइट सेल, और लिम्फोसाइट का भी टी लिम्फोसाइट सेल। चलिए बच्चे, तो ये मैंने आपको डब्ल्यूबीसी की सेल्स के टाइप्स बताए हैं कि डब्ल्यूबीसी में पांच प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं। अब आगे बढ़ेंगे हम इस चीज को, इस टॉपिक को बढ़ाएंगे आगे जो है। अब देखिए बच्चे, अब डब्ल्यूबीसी में क्या न्यूक्लियस पाया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था आरबीसी के बारे में कि आरबीसी में भी न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, आरबीसी न्यूक्लियस लेस पाई जाती है। और एक मैंने बताया था कि लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, इसका एक्सेप्शन क्या है, ऊंट और लामा। आरबीसी के बारे में ध्यान दीजिए आप, आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, केंद्रक अनुपस्थित, यानी कि आरबीसी में केंद्रक अनुपस्थित होता है। लेकिन क्या है, यानी कि ऊंट व जो लामा है उनकी आरबीसी में केंद्रक उपस्थित पाया जाता है। ऐसे ही डब्ल्यूबीसी के बारे में बात करें, यहां पर न्यूक्लियस जो है तो डब्ल्यूबीसी क्या है भाई, यहाँ पर ध्यान दीजिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस का पॉइंट और एक आरबीसी के इनकी हीमोग्लोबिन का पॉइंट आपसे वो जरूर पूछेगा। इस चीज को आप यानी विशेष ध्यान रखिए। सबसे पहली बात तो आरबीसी रेड होती है तो उसमें हीमोग्लोबिन प्रेजेंस पाया जाएगा, सिंपल सी बात है। और डब्ल्यूबीसी व्हाइट है, इसका मतलब इसमें हीमोग्लोबिन अनुपस्थित होता है। तो सबसे पहली बात तो क्या बताई मैंने आपको, सबसे फर्स्ट पॉइंट तो ये है कि डब्ल्यूबीसी में हीमोग्लोबिन अनुपस्थित पाया जाता है। इसमें क्या है, डब्ल्यूबीसी में हीमोग्लोबिन अनुपस्थित, एचबी हीमोग्लोबिन अनुपस्थित पाया जाता है। हीमोग्लोबिन क्या पाया जाता है, अनुपस्थित होता, एब्सेंस होगा, एचबी इसमें एब्सेंस पाया जाता है, ठीक है। यानी कि डब्ल्यूबीसी में क्या पाया जाता है बच्चे, हीमोग्लोबिन एब्सेंस होगा इसमें, इसीलिए क्या होती है ये व्हाइट कलर की होती है। और आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है इसलिए वो रेड कलर की होती है, ठीक है। उसके बाद एक पॉइंट को और ध्यान रखिए आप इसमें, किस बात के बारे में, डब्ल्यूबीसी के बारे में। देखो क्वेश्चन आता है कई बार कि डब्ल्यूबीसी जो है White blood cells, question ये बनेगा कि आरबीसी के मुकाबले डब्ल्यूबीसी का रेशियो कितना पाया जाता है। तो बच्चे आपको बता दूं यहां पर मैं, यानी कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी की रेशियो के बारे में, तो ध्यान से देखिए 601, 600 रेशियो 1, यानी कि 600 आरबीसी के ऊपर एक डब्ल्यूबीसी पाई जाती है। क्या है बच्चे, 600 आरबीसी पे क्या पाई जाती है, एक डब्ल्यूबीसी, ठीक है। इसलिए आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का रेशियो कितना पाया जाता है, 600 अनुपात एक, 600 आरबीसी के ऊपर एक डब्ल्यूबीसी। उसके बाद आगे बढ़ेंगे बच्चे हमें किसके ऊपर, डब्ल्यूबीसी के चैप्टर के ऊपर। तो डब्ल्यूबीसी जो है White blood cells, इससे रिलेटिव क्वेश्चन और क्या बन सकता है हमारी बॉडी में जो है, तो एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि लिम्फ का टॉपिक आ सकता है लसिका का, किसका आ सकता है, लसिका का, कि डब्ल्यूबीसी में इम्यूनिटी पावर को, डब्ल्यूबीसी की, डब्ल्यूबीसी के अंदर इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में सहायता कौन करता है, ये क्वेश्चन भी कई बार आता है जो है। तो यानी कि एक तो मैंने टी लिम्फोसाइट सेल बताया, टी लिम्फोसाइट सेल के अलावा यानी कि लिम्फ लसिका, लसिका जो है, लसिका किसमें पाई जाती है बच्चे ध्यान रखिए आप, लसिका डब्ल्यूबीसी में ही प्रेजेंस होगा। किसमें होता है, डब्ल्यूबीसी में प्रेजेंस। तो लसिका ये डब्ल्यूबीसी में उपस्थित पाया जाता है। और ध्यान रखिए इसी के ये क्या करता है, लसिका यानी कि लिम्फ एक श्वेत यानी कि सफेद रंग के धागा रूपी संरचना पाई जाती है। It is matrix system in a blood, या कह सकते हैं वह हम लोग इसको कि धागा रूपी संरचना डब्ल्यूबीसी में उपस्थित उसी को लसिका कहा जाता है। और काम क्या है, ये डब्ल्यूबीसी की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में काफी हेल्प करता है। ठीक है, तो डब्ल्यूबीसी के चैप्टर के बारे में हमने यानी कि जो बेसिक पॉइंट यहाँ पर किए हैं, ध्यान रखिए इस चीज को आप। ये था हमारा White blood cells जो है, आरबीसी कंप्लीट हमारा, डब्ल्यूबीसी भी क्या हमारा कंप्लीट है। अब हम बात करेंगे किसके बारे में, भी प्लेटलेट के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बच्चे, प्लेटलेट। चलिए अब देखिए बच्चे, मैंने कल आपको मैंने एक पॉइंट बताया था, वो उसको मैं रिमाइंड करूंगा यहां पर किसके बारे में, ध्यान दीजिए बच्चे। मैंने कल यानी कि लास्ट क्लास में आपको मैंने ये बताया था कि एक सीबीसी नामक टेस्ट होता है, कंप्लीट ब्लड काउंट, इसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट और हीमोग्लोबिन की रिपोर्ट आती है। तो मैंने आपको कल क्या बताया था, मैंने आपको लास्ट क्लास में मैंने क्या बताया था कि जो आरबीसी के नंबर हैं बॉडी में एवरेज मिलेंगे, डब्ल्यूबीसी की बॉडी में नंबर एवरेज मिलेंगे और प्लेटलेट की बॉडी में नंबर एवरेज मिलेंगे, तो हमारी बॉडी में नहीं कोई भी रोग नहीं होगा, लेकिन इनकी क्वांटिटी बढ़ जाती है या फिर कम हो जाती है। इसका मतलब क्या है कि इनकी सीबीसी में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट इनकी रिपोर्ट आती है और बॉडी में इनके नंबर अगर बैलेंस है तो सही है, अगर इनके नंबर बढ़ जाएंगे तो भी रोग होगा और इनके नंबर कम होंगे तो भी रोग होगा। तो आरबीसी के बारे में तो मैंने बताया था आपको मैंने कि आरबीसी के नंबर अगर बढ़ जाएंगे, माउंटेन्स वगैरह के यानी पहाड़ी इलाकों पर हम जाते हैं तो वहां पर आरबीसी की संख्या बढ़ जाती है और इन केस मलेरिया में आरबीसी के नंबर गिर जाते हैं। लेकिन डब्ल्यूबीसी के बारे में अगर यहां पर बात की जाए कि डब्ल्यूबीसी के नंबर गिरते हैं तो क्या होगा और बढ़ते हैं तो क्या होगा, तो ध्यान रखिए इस चीज को आप कि डब्ल्यूबीसी के नंबर बॉडी में अगर बढ़ेंगे तो क्या होगा, डब्ल्यूबीसी के नंबर अगर बढ़ते हैं तो इसमें ब्लड कैंसर हो जाता है। क्या हो जाता है? ब्लड कैंसर, यानी कि ब्लड कैंसर को हम कह सकते हैं रक्त कैंसर। क्या बोल सकते हैं इसको? रक्त कैंसर। और इसको किस नाम से जानते हैं हम लोग? रक्त कैंसर को किस नाम से जानते हैं? तो ध्यान रखिए, it is also known as, also known as leukaemia. किस नाम से जानते हैं? ल्यूकेमिया। यानी कि ब्लड कैंसर को ल्यूकेमिया के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखिए इस चीज को आप, अगर डब्ल्यूबीसी के नंबर बढ़ जाएंगे तो उसमें ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर का मतलब क्या, यानी कि बॉडी में, इंटरनल बॉडी में ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है। क्या हो जाती है? शरीर के अंदरूनी हिस्सों में यानी कि ब्लीडिंग होनी क्या हो जाएगी, शुरू हो जाएगी। अगर मान लीजिए बॉडी में कोई ट्यूमर है और वो ट्यूमर लॉन्ग टाइम तक रहता है बॉडी के अंदर जो है, और वो अगर क्या है, कैंसर का आकार ले लेता है, तो यानी कि कैंसर को आकार लेगा, या फिर कह सकता हूं कि ब्लड में कोई ट्यूमर है, ब्लड में कोई गांठ बन जाती है, यानी कि ब्लड में गुच्छे बन जाते हैं, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, कैंसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैंसर। कैंसर में देखिए बच्चे क्या होता है, कैंसर कोई एक टाइप नहीं, कैंसर के काफी टाइप्स हैं। उसमें कह सकता हूं कि blood cancer, bone cancer, breast cancer या ब्रेन कैंसर, यानी कि भाई कैंसर का कोई स्किन कैंसर, यानी कि काफी टाइप्स हैं स्किन कैंसर के। अब इसमें एग्जाम्स में क्वेश्चन क्या आता है कैंसर से रिलेटेड, अगर मैं बात करूं यहां पर कि जो कैंसर डिजीज है, कैंसर सबसे पहली बात है कैंसर के बारे में आपको ध्यान रखनी है एक बात है कि जो कैंसर जो रोग है इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या है कि study of cancer, study of cancer, यानी कि कैंसर के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं, तो ध्यान रखिए बच्चे ऑन्कोलॉजी। क्या बोलते हैं हम लोग? ऑन्कोलॉजी। सबसे पहला पॉइंट तो ये है कैंसर के बारे में, यानी कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। एग्जाम्स में क्वेश्चन भी आ चुका है बच्चे, मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद देखिए आप कैंसर के बारे में बच्चे, कैंसर में यानी क्या होता है, जो टिश्यू है, टिश्यू हमारी बॉडी में जो टिश्यू है, टिश्यू इनबैलेंस हो जाते हैं। टिश्यू क्या हो जाते हैं? इनबैलेंस। यानी कि टिश्यू को हिंदी में क्या बोलेंगे? उत्तक। क्या बोलेंगे? उत्तक। तो उत्तक अनियंत्रित, उत्तकों में अनियंत्रित वृद्धि होती है, उत्तकों में अनियंत्रित वृद्धि। ध्यान दीजिए बच्चे, जैसे कि मान लीजिए हमारे शरीर में छोटी छोटी सेल हैं, क्या है? हमारे शरीर में छोटी छोटी सेल हैं, और ये छोटी छोटी सेल है ना, इनका ग्रुप बनके यानी क्या बन जाता है? टिश्यू बन जाता है। क्या बन जाता है? टिश्यू। यानी कि छोटी छोटी जो सेल पाई जाती हैं, सेल का मतलब कोशिका, हमारे शरीर में छोटी छोटी कोशिकाएं पाई जाती हैं, और ग्रुप ऑफ सेल यानी कि ग्रुप ऑफ ए सेल, कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है? टिश्यू। क्या कहा जाता है? टिश्यू कहा जाता है, यानी कि ऊतक कहा जाता है। और क्या होगा शरीर के अंदर अगर टिश्यू में इनबैलेंस, यानी कि ये क्या हो जाएंगे, अगर इनबैलेंस हो जाएंगे और इनमें ग्रोथ होनी शुरू हो जाए अगर, तो उसी को हम कैंसर बोलेंगे। वो कैंसर का रूप ले लेगा। शरीर में छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलके वो क्या बनता है? टिश्यू। शरीर में छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलके वे टिश्यू बनते हैं। और क्या है, टिश्यू अगर इनबैलेंस हो जाता है तो उसी को कैंसर का रूप ले लिया जाता है। ठीक है, हाँ, तो एक क्वेश्चन की बार आया है, उसने क्वेश्चन वो कैसे करेगा एग्जाम से पुटे, ध्यान सुनिए बच्चे कि कैंसर में क्या होता है। तो कैंसर में क्या होता है, ऊतकों में अनियंत्रित वृद्धि होगी, टिश्यू इनबैलेंस होंगे और टिश्यू में ग्रोथ होगी। टिश्यू क्या है, मैं भी मैंने बताया, शरीर में छोटी छोटी जो कोशिकाएं पाई जाती हैं उसी के समूह को ऊतक बोलते हैं। छोटी छोटी सेल है उसी के ग्रुप को भी टिश्यू बोला जाता है। और इसमें इनबैलेंस ग्रोथ होना ही कैंसर का रूप ले लेगा। अब कैंसर के अंदर क्या है, देखिए क्या होगा, यानी कि सेल के गुच्छे बन जाते हैं आपस में और वो टिश्यू धीरे धीरे यानी कि बढ़ने शुरू हो जाएंगे, जो कि शरीर में एक ब्लड में गांठ का रूप ले सकते हैं, या फिर वो गुच्छा बढ़ के जो है एक पूरा इनकी जो ट्यूमर का रूप भी, यानी छोटे ही ट्यूमर का रूप के रूप में भी पाया जा सकता है, ट्यूमर या फिर गांठ के रूप में पाया जा सकता है। अगर मान लीजिए कि उस टिश्यू में अब क्या है, उस टिश्यू के अंदर जो ब्लड सर्कुलेट होगा वो इंफेक्टेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे? इंफेक्टेड। ठीक है, अभी मैंने क्या बताया, अगर छोटी छोटी सेल हैं वो गुच्छे के रूप में, टिश्यू के रूप में अगर उसमें वो गांठ बन जाए तो उसमें जो ब्लड का सर्कुलेशन होगा ना बच्चे, उसमें जो रक्त का जो प्रवाह होगा वो इंफेक्टेड हो जाएगा और इंफेक्टेड होके उसमें इनकी वायरस जो होता है, वायरस पाया जाता है उसमें, वो वायरस का रूप लेके यानी क्या करेगा जो है कैंसर का बाकार बना देगा। अगर वो गुच्छा यानी कि फट जाए शरीर के अंदरूनी हिस्से में तो इंटरनल बॉडी के अंदर पूरे शरीर में क्या हो जाता है, कैंसर का वायरस पूरी बॉडी में फैल जाएगा। मेरी बात समझ गए आप बच्चे जो है, ठीक है। यानी कि कैंसर वैसे तो मैं बताऊं आपको, मैं यहाँ पर एक जेनेटिक डिजीज बोला गया है, इसको एक अनुवांशिकी रोग बोला गया है, ठीक है। हाँ, और यहाँ पर मैं प्रॉपर एक वायरस को यानी कि मैं रिप्रेजेंट नहीं कर सकता कैंसर के लिए, लेकिन कुछ कैंसर जैसे कि स्किन कैंसर है या फिर कह सकता हूं ब्रेन कैंसर है, बोन कैंसर है, यहां पर वायरस काम नहीं करता क्योंकि कैंसर एक वायरस का डिजीज नहीं होता। लेकिन आपको बताऊं यहां पर बच्चे में यानी कैंसर के कुछ यानी कि कुछ एकाध टाइप ऐसे हैं जिसमें यानी कि वायरस के रूप में पाया जाता है, जैसे कि एचपीवी बताया साइंस ने, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, ये एक कैंसर का वायरस बताया गया, जिस किस में बताया गया है ये ये ब्लड कैंसर के केस में बताया गया है, ठीक है, कि ब्लड कैंसर इस वायरस के रूप में पाया जाता है। लेकिन वैसे कैंसर एक ऐसा रोग है जेनेटिक्स डिजीज, अनुवांशिक रोग है, यानी कि वह पीढ़ी दर पीढ़ी चल सकता है। मेरे बच्चे आप मेरी बात समझ पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन सभी कैंसर के टाइप्स शायद इनकी वायरस से नहीं होते। क्यों? क्योंकि एक ब्लड कैंसर यानी कुछ कैंसर के ही ऐसे टाइप हैं जो कि वायरस से फैलते हैं, जिसका नाम है, कैंसर के वायरस का नाम एचपीवी, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, ठीक है। हाँ, अब देखिए बच्चे आगे बढ़े इस बात को हम, तो मैंने दो पॉइंट बताए हैं। सबसे पहले क्या कि स्टडी ऑफ कैंसर किसमें किया जाता है? ऑन्कोलॉजी में। यानी क्या बताया बच्चे? स्टडी ऑफ कैंसर ऑन्कोलॉजी में। सेकंड एंड टिश्यू इनबैलेंस, दोनों पॉइंट को याद रखिएगा आप लोग। अब कैंसर के ट्रीटमेंट के बारे में आती है बात कि कैंसर का ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। तो देखिए बच्चे, कैंसर के ट्रीटमेंट काफी टाइप से होते हैं। इसमें यानी आपसे क्वेश्चन पूछ भी लिया गया है उसने सबसे, यानी कि पहले आपसे इससे, इसमें इस यानी कि इसके अंदर कि जो कैंसर है, कैंसर में उसने पूछ लिया क्वेश्चन आपसे, शरीर के अंदर अगर क्वेश्चन आ जाए कि जैसे कि स्किन कैंसर, कौन सा है? स्किन कैंसर, कि त्वचा जो कैंसर है, त्वचा कैंसर, स्किन कैंसर का भी ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। तो आपको बताऊं यहां पर मैं सबसे पहले तो स्किन कैंसर का कारण क्या है, इसका कोज यानी कारण, त्वचा कैंसर का कारण है क्या? यूवी रेज। क्या है? यूवी रेज, यानी कि त्वचा कैंसर किससे होता है? अल्ट्रावायलेट रेज से इनकी हो सकता है। यानी कि सूर्य की जो पराबैंगनी किरणें हैं अगर हमारी त्वचा पर गिरती हैं तो उससे स्किन कैंसर फैल सकता है। यूवी रेज से स्किन कैंसर, यानी क्या बताया मैंने बच्चे, त्वचा कैंसर का कारण है यूवी रेज। स्किन कैंसर का कोज बोल सकते हैं, कोज क्या है? यूवी रेज। और यानी कैंसर के अगर ट्रीटमेंट के बारे में बात की जाए, इसके ट्रीटमेंट के बारे में, तो ध्यान रखिए बच्चे, जो कैंसर का जो ट्रीटमेंट है वो क्या कहलाता है? तो कैंसर का ट्रीटमेंट में इसमें थेरेपी दी जाती है। क्या दी जाती है? थेरेपी। इसका नाम है कीमोथेरेपी। क्या नाम है? कीमोथेरेपी, ठीक है। और एक का नाम क्या है? रेडियोथेरेपी। और उसमें किसका इस्तेमाल किया जाता है, किस रेज का इस्तेमाल किया जाता है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। कैंसर के ट्रीटमेंट में कोबाल्ट 60 आइसोटोप का इस्तेमाल किया जाता है। एक तो कोबाल्ट 60 आइसोटोप का, दूसरा क्या है भाई, इसमें रेडोन का इस्तेमाल भी किया जाता है, रेडोन गैस का भी इस्तेमाल। तो कैंसर के ट्रीटमेंट को हम क्या बोलेंगे? कीमोथेरेपी। क्या बोलेंगे? कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपी। और दूसरा क्या बोलेंगे बच्चे हम इसको? रेडियो थेरेपी।
इन कैंसर के ट्रीटमेंट का नाम, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है ट्रीटमेंट में, कैंसर के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल, अगर प्रश्न आ जाए कि कैंसर के ट्रीटमेंट में क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो इसमें इस्तेमाल किया जाता है कैंसर के इलाज के लिए, कैंसर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60, यानी कि कोबाल्ट 60 आइसोटोप, और इसमें इस्तेमाल किया जाता है रेडॉन। क्या इस्तेमाल किया जाता है? रेडॉन, ठीक है, रेडॉन का भी इस्तेमाल किया जाता है। और एक क्वेश्चन आया है बच्चे देखिए, जो ब्लड कैंसर है, ब्लड कैंसर जो कि पूरी बॉडी में फैल जाता है, ब्लड कैंसर के अंदर डॉक्टर क्या है, कोबरा सांप का जहर का भी इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कोबरा स्नेक पॉइजन, यानी कि पूरी बॉडी, यानी कि बॉडी में ब्लड के अंदर कोबरा स्नेक पॉइजन को भी पास किया जाता है, ठीक है। यानी कुछ क्वांटिटी, यानी कि इसमें, यानी कि जब सेक दिए जाते हैं कैंसर के अंदर, यानी कैंसर में क्या दिए जाते हैं, यानी कीमोथेरेपी में सेक दिए जाते हैं और रेडियोथेरेपी में रेडोन का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि स्किन कैंसर है तो स्किन कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए रेज का इस्तेमाल किया जाता है। किसका इस्तेमाल किया जाता है? रेज का। किस रेज का? रेडोन का। किसका? रेडोन का। रेडियोथेरेपी में तो रेडोन का इस्तेमाल करते हैं, कीमोथेरेपी में सेक दिए जाते हैं। और ब्लड कैंसर के अंदर क्या है, कोबरा सांप के जहर का इस्तेमाल किया जाता है। कोबरा सांप का जहर कुछ एमएल मात्रा में बॉडी के अंदर क्या किया जाता है, सप्लाई किया जाता है, ब्लड के अंदर भी चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देता हूं मैं, ये क्वेश्चन भी लास्ट टाइम पूछ लिया था कि कैंसर के इलाज के लिए किसके जहर का इस्तेमाल किया जाता है, कोबरा सांप के जहर का इस्तेमाल, यानी कोबरा स्नेक पॉइजन, कोबरा सांप के जहर का भी इस्तेमाल किया जाता है कैंसर के इलाज के लिए, ठीक है। अब देखिए बच्चे, अब कैंसर के बारे में कुछ क्वेश्चन और भी आ सकते हैं यहाँ पर हमारे बारे में, वो पूछ सकता है वो कैंसर के बारे में कि कैंसर का यानी कि जो टाइप्स जो पूछ लेगा आपसे कि जैसे कि मैंने बताया कि ब्लड कैंसर, हम बात कर रहे थे डब्ल्यूबीसी के बारे में, आएंगे बच्चे घूम के इसी बात के ऊपर जो है। मैंने अभी भी मैंने आपको क्या बताया था कि कैंसर का कोई एक टाइप नहीं है, कैंसर के काफी टाइप हैं, जैसे कि ब्लड कैंसर, क्या नाम है, ब्लड कैंसर। तो ब्लड कैंसर को हम क्या बोलते हैं, इसको ल्यूकेमिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे, ल्यूकेमिया। ब्लड कैंसर को ल्यूकेमिया कहा जाता है। दूसरा बच्चे, मैंने आपको बताया क्या? Skin cancer. क्या बताया मैंने? Skin cancer. हम वही कैंसर के टाइप्स करेंगे जो आपके एग्जाम से रिलेटिव हैं। देखिए बच्चे, यानी कि कैंसर के टाइप्स वही करेंगे हम जो कि आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं काफी। स्किन कैंसर, बोन कैंसर यानी हड्डियों का भी कैंसर होता है। और आजकल क्या है, वर्ल्ड में बहुत तेजी से फैल रहा है महिलाओं के अंदर ब्रेस्ट कैंसर। कौन सा? ब्रेस्ट कैंसर भी महिलाओं में काफी फैल रहा है, ठीक है। हाँ, और यहां पर कह सकता हूं मैं ब्रेन कैंसर। कौन सा है? ब्रेन, ब्रेन कैंसर। तो ये इंपॉर्टेंट है कैंसर के टाइप्स, ध्यान रखिए आप इनके बारे में जो है, यानी वो आपसे वे पूछ सकता है इन कैंसर के बारे में जो है। अब देखिए बच्चे, कैंसर के टेस्ट का नाम क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम्स में पहले। तो कैंसर का जो टेस्ट है बच्चे, उसका नाम है बायोप्सी। क्या नाम है? बायोप्सी। यानी कैंसर का जो टेस्ट करवाया जाता है, कैंसर के भी टेस्ट का नाम, इसका जो टेस्ट है वो उसका नाम है बच्चे बायोप्सी। क्या नाम है? बायोप्सी टेस्ट। ये कैंसर के टेस्ट का नाम होता है बायोप्सी, याद रखिए बच्चे, ठीक है। हाँ, तो मैंने यहां पर कैंसर के बारे में सारा डिटेल से आपको बता दिया है। एग्जाम्स में क्वेश्चन बनेंगे, यानी कि उससे रिलेटिव सारे पॉइंट मैंने यहीं पर आपके कवर करवा दिए। अगर कैंसर का क्वेश्चन आए तो एक बार फटाफट यानी कि उसको मैं एक बार रिमाइंड करवाता हूं एक मिनट के लिए, देख लीजिए बच्चे ध्यान से। देखिए मैंने क्या बताया कि कैंसर, स्टडी ऑफ कैंसर हम किस में करते हैं बच्चे? स्टडी ऑफ कैंसर किस में किया जाता है? ऑन्कोलॉजी में, ठीक है। क्या बताया मैंने बच्चे? स्टडी ऑफ कैंसर ऑन्कोलॉजी में। कैंसर से क्या होता है प्रभावित? शरीर का कौन से, बॉडी का कौन सा पार्ट, शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होगा? तो ध्यान से देखिए बच्चे, यहां पर शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होगा कैंसर में? तो टिश्यू इनबैलेंस होते हैं। क्या होते हैं? Tissue imbalance. और टिश्यू किससे बनते हैं? छोटी छोटी सेल से बनते हैं, ग्रुप ऑफ सेल टिश्यू कहलाता है। ये अनियंत्रित हो जाएंगे, इनमें अनियंत्रित वृद्धि होना ही कैंसर कहलाता है, ठीक है। उसके बाद कैंसर के टेस्ट का नाम क्या है? बायोप्सी। उसके बाद क्या बच्चे, कैंसर के काफी टाइप्स होते हैं, blood cancer, skin cancer, bone cancer, breast cancer और ब्रेन कैंसर, ठीक है। यानी कि वो ट्यूमर के रूप में या बॉडी में गांठ के रूप में भी पाया जा सकता है। अब सबसे पहले है ब्लड कैंसर। ब्लड कैंसर के बारे में बात करूं बच्चे तो इसमें क्या होता है, इंटरनल बॉडी में ब्लड के अंदर, ब्लड में जो गुच्छे बन जाते हैं सेल्स के, टिश्यू के गुच्छे बन जाते हैं, वो यानी कि गांठें अंदरूनी हिस्से में फूट जाती है और पूरे ब्लड, पूरा ब्लड शरीर के अंदर इंफेक्टेड हो जाता है, उसी को हम ब्लड कैंसर बोलते हैं, ल्यूकेमिया। और इस कंडीशन में शरीर में डब्ल्यूबीसी की संख्या क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, नंबर बढ़ जाते हैं। सेकंड है स्किन कैंसर। स्किन कैंसर का कारण क्या है बच्चे? स्किन कैंसर किससे होता है? इसका कोज है, इसका कारण है फैलने का यूवी रेज। यूवी रेज से स्किन कैंसर होता है बॉडी के अंदर, ठीक है। दूसरी बात, तीसरी बात क्या है बच्चे? बोन कैंसर। बोन कैंसर हड्डियों का कैंसर, हड्डियों के बीच में यानी क्या होगा, यानी कि ब्लड जो है, यानी कि हड्डी जो है, हड्डियां बिल्कुल सिकुड़ जाती हैं और हड्डी के बीच में जो गैप होता है जिसमें यानी कि जो फाइबर हमारे पाए जाते हैं वो बिल्कुल खत्म हो जाते हैं बोन कैंसर के अंदर जो है, और हड्डियां, हड्डियों का हिस्सा सूखना बिल्कुल शुरू हो जाता है। ऐसे ही बात की जाए ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में पाया जाता है, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फैल रहा है और इसके लिए वर्ल्ड के अंदर काफी कैंपेन चलाए जा रहे हैं, यानी किसके लिए, ब्रेस्ट कैंसर के लिए जो है, ठीक है। इस, उसके बाद ब्रेन कैंसर। ब्रेन कैंसर यानी कि ब्रेन में कोई भी ट्यूमर के रूप में पाया जा सकता है। मेरी बात समझ के बच्चे आप जहां पर जो है, और इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात की जाए तो क्या है कैंसर का ट्रीटमेंट, एक तो कीमोथेरेपी के रूप में होगा, इसमें सेक दिए जाते हैं। दूसरा रेडियोथेरेपी के रूप में होगा, रेडियोथेरेपी में रेज यानी कि मशीनों से यानी कि रेज जो है किरणों का प्रयोग किया जाता है। किन किरणों का प्रयोग किया जाता है कैंसर के इलाज में? कोबाल्ट 60 और रेडोन जैसी इनके किरणों का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, थेरेपी के अंदर। और कोबरा सांप का जहर का इस्तेमाल किसमें किया जाता है? ब्लड कैंसर के अंदर। याद रखिए बच्चे इस चीज को आप जो है, यानी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कभी भी हो, तो डब्ल्यूबीसी के नंबर बढ़ेंगे तो ब्लड कैंसर ल्यूकेमिया, लेकिन डब्ल्यूबीसी के नंबर कम कहाँ होते हैं? तो एड्स के अंदर। किसमें होते हैं? एड्स डिजीज के अंदर। ध्यान रखिए बच्चे आप। चलिए थोड़ा सा इनकी एड्स के बारे में भी मैं आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ, यानी कि थोड़ा सा एग्जांपल हो जाए। यानी जैसे कि मैंने बताया कि, कि डब्ल्यूबीसी के नंबर बढ़ेंगे तो ब्लड कैंसर होगा, तो मैंने कैंसर की डिटेल सारी बता दी है बच्चे आपको। और डब्ल्यूबीसी के नंबर कम होंगे तो एड्स होगा। थोड़ा सा एड्स के बारे में देख लीजिए बच्चे आप कि एड्स जो डिजीज है वो कैसा है। और कैंसर के बारे में याद रखिए बच्चे, मैंने एक बात आपको ये भी बताई है, कैसा डिजीज है, जेनेटिक्स। कैसा है? जेनेटिक्स डिजीज है, यानी कि जेनेटिक्स डिजीज है ये कि अनुवांशिकी रोग है, इसको हम भूल नहीं सकते बच्चे, अनुवांशिकी रोग, ठीक है। हाँ, जेनेटिक्स डिजीज का एक, एक पार्ट है। और ब्लड कैंसर के बारे में पूछ ले इसका वायरस, तो इसके वायरस का नाम है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। लेकिन सारे सभी कैंसर वायरस से नहीं फैलते। चलिए बच्चे अब एड्स के बारे में थोड़ा सा यहां पर हम कर लेते हैं बात, इसको हमें रफ कर देते हैं।
देखिए बच्चे, लास्ट टाइम एग्जाम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, हरियाणा के अंदर नायब तहसीलदार में एक क्वेश्चन आया था। बाप इनकी प्रैक्टिस सेट या नायब तहसीलदार का एग्जाम्स में भी क्वेश्चन देख भी सकते हैं। कैंसर से ही रिलेटिव क्वेश्चन था, उसको भी मैं यहाँ पर बच्चों को रिमाइंड करना चाहूंगा। अगर वो क्वेश्चन आ जाए आगे तो आप कर सकते हैं। देखिए बच्चे, अगर क्वेश्चन आ जाए, एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आपको मैंने बताया नहीं, मैं बता देता हूं यहाँ पर एक बार मैं। अगर आ जाए कि कैंसर की दवा का नाम क्या है, इसकी मेडिसिन कौन सी है, ठीक है, ये नायब तहसीलदार में क्वेश्चन आया था बच्चे आपके सामने, ठीक है। तो क्या है, कैंसर की जो मेडिसिन है, इसकी मेडिसिन का नाम टेक्सोल है। क्या नाम है भाई, इसकी जो मेडिसिन है उसको हम क्या बोलते हैं, टेक्सोल। याद रखिए बच्चे, ठीक है। ये मेडिसिन किसमें इस्तेमाल की जाती है, टेक्सोल नामक मेडिसिन ये इस्तेमाल की जाती है किसमें, कैंसर के अंदर, ठीक है। तो इस चीज को भी हम भूलेंगे नहीं, ट्रीटमेंट के तौर पर ये मेडिसिन दी जाती है। ये नायब तहसीलदार के क्वेश्चन में थी, नायब तहसीलदार का एग्जाम्स में क्वेश्चन आया था हरियाणा के अंदर ये। अब एड्स के बारे में कुछ करते हैं हम बात। चलिए देखिए बच्चे, एड्स डिजीज, अगर एड्स डिजीज के बारे में क्वेश्चन आ जाए आपके सामने, भाई एड्स रोग के बारे में, तो याद रखिए आप सबसे पहले एड्स के बारे में बात की जाए तो एड्स की फुल फॉर्म क्या है। देखिए बच्चे, एड्स की फुल फॉर्म है एक्वायर्ड immuno deficiency deficiency syndrome, deficiency syndrome, ये इसकी फुल फॉर्म है, इसकी एड्स की। ठीक है बच्चे, चलिए अब देखिए बच्चे, सबसे पहली बात एड्स के टेस्ट का नाम क्या है, ध्यान रखिए आप, जो एड्स का टेस्ट है, एड्स के टेस्ट का नाम है एलिसा। क्या नाम है? एलिसा। ये एड्स का एक टेस्ट होता है। ठीक है, कई बार बच्चे आपसे एलिसा की फुल फॉर्म भी पूछ लेता है। ठीक है, तो एलिसा की फुल फॉर्म क्या है बच्चे, ध्यान रखिए आप, enzyme, enzyme linked immuno, immuno sorbent, sorbent assay, sorbent assay. ये एड्स की क्या है, एड्स के टेस्ट की फुल फॉर्म है। ध्यान रखिए बच्चे आप, एड्स के टेस्ट की फुल फॉर्म क्या होती है? एंजाइम्स लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने क्या बताया, जो एड्स डिजीज है, क्या है एड्स डिजीज, इसकी फुल फॉर्म ये है, इसके टेस्ट की फुल फॉर्म ये है। उसके बाद बच्चे अगर हम बात करें किसके बारे में, एड्स के बारे में, तो एड्स में क्या है, दुनिया में सबसे पहले सर्वप्रथम, यानी कि विश्व के अंदर वे सर्वप्रथम एड्स रोग अफ्रीका में फैला था। कहां फैला था? अफ्रीका में। ठीक है, अफ्रीका में फैला, इस बात को आप याद रखिए आप जो है, यानी कि फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम जो है, यानी कि ओरिजिन कह सकता हूं मैं, एड्स का कहां से हुआ था? अफ्रीका से। ठीक है, first time originated in a Africa, यानी अफ्रीका में ढूंढा गया सबसे पहले किसको? एड्स रोग को। यानी बताया जाता है कि एड्स की उत्पत्ति कहां से हुई थी, मैं आपको बताऊं यहां पर मैं, अफ्रीका के अंदर ही सबसे पहले एड्स का जो वायरस था, इसका वायरस से, इसके वायरस का नाम क्या है हमें पता है, एड्स का जो वायरस है वह उसको हम क्या बोलते हैं, एड्स के वायरस का नाम एचआईवी है। क्या है? एचआईवी। देखिए बच्चे, एचआईवी वायरस की जो फुल फॉर्म है उसको हम बोलते हैं ह्यूमन इम्यूनो Human immuno deficiency, human immuno deficiency virus. देखिए बच्चे, कई बार है ना, इसमें बच्चा डायरेक्ट यही बोल देता है कि ह्यूमन एमिनो वायरस, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मैं आपको बताऊं यहां पर बच्चे बरट्टा नहीं लगाना आपको, इसकी full form human immuno deficiency virus होती है। क्या होती है? ह्यूमन अमीनो डेफिशिएंसी वायरस, ठीक है। देखिए बच्चे, ऐसा बताया जाता है कि अफ्रीका के अंदर क्या था कि सबसे पहले जो वायरस था ना, एचआईवी वायरस से, ये कहाँ पाया गया था? ये एक बंदर में पाया गया था। किसमें पाया गया था? बंदर के अंदर। यानी कि एड्स का फैलने का कारण बंदर है, ठीक है। और वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम ओरिजिन ओरिजिनेटेड कहाँ किया गया? अफ्रीका में। तो अफ्रीका के अंदर एक बंदर में एचआईवी वायरस पाया जाता है और ऐसा बताया जाता है कि उस बंदर का मांस यानी कि नॉन वेज से वो कोई महिला खा लेती है और उस महिला में वो वायरस से एंट्री कर जाता है बॉडी के अंदर जो है, ठीक है। यानी कि और उसी से यानी कि वायरस से अब क्या है, धीरे धीरे यानी ह्यूमन बॉडी में वो फैलता गया। सबसे पहले अफ्रीका से इसका ओरिजिन हुआ था। अब एड्स के बारे में आपको एक बात समझनी होगी, एड्स क्या है, एड्स फैलता किससे है? मैं आपको बताऊं, यहां पर बच्चे ध्यान दीजिए आप जो है कि एड्स रोग है ना, इसमें शरीर में क्या होता है, डब्ल्यूबीसी की रोगों के प्रति लड़ने की क्षमता कम हो जाती है। यानी कई बच्चों को एड्स के बारे में पता नहीं है कि एड्स डिजीज में वास्तव में बॉडी में एक्टिविटी क्या होती है। देखिए पहले बात तो मैं आपको ये बता दूं मैं कि एड्स से कि, कि कोई ऐसा नहीं है कि एड्स से इंसान की मृत्यु ही संभव है, ऐसा कहीं पर भी लिखा नहीं गया है। आपको बताऊं मैं, साइंस ने जो है यानी एड्स को पहले समझिए इस चीज को आप। देखो एड्स का मतलब क्या है, एड्स का मतलब ये है अगर किसी व्यक्ति को मान लीजिए कि एड्स हो जाए तो उससे क्या है, वो उससे इसका मतलब ये नहीं कि उसकी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है। बस उसको एक बात को समझना पड़ेगा कि अब एड्स है तो इसका मतलब है ह्यूमन बॉडी का सिक्योरिटी गार्ड की डेथ हो चुकी है। छोटा सा एक एग्जांपल लेके चलूंगा आपके सामने में ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मान लीजिए कि एग्जांपल है भाई, आप एक बहुत बड़े आदमी हैं और आपके साथ एक सिक्योरिटी सिक्योरिटी गार्ड रहता है सिक्योरिटी के तौर पर, ताकि आपकी इनकी जो है लाइफ की सिक्योरिटी जो है, एक लाइफ की सेफ्टी, आपकी बॉडी की सेफ्टी के लिए जो है, तो आप हमेशा इनकी जो है बिल्कुल यानी क्या करते हैं, आप एक सेफ जोन में चलते हैं। तो आपको पता है कि साइड में क्या है, सिक्योरिटी गार्ड है और वो भी संभाल लेंगे। लेकिन अगर सिक्योरिटी गार्ड, अगर मान लीजिए कि वो सिक्योरिटी गार्ड आपके साथ न हो तो क्या आप अपनी सेफ्टी नहीं कर सकते हैं? आप बिल्कुल कर सकते हैं अपने सेफ्टी। तो वही बात एड्स में है। एड्स में ऐसा नहीं कि इंसान की मृत्यु हो जाती है, इसको समझिए पहले। एड्स में क्या होता है, अगर एड्स हो जाए तो एचआईवी वायरस बॉडी में एंट्री करेगा और एचआईवी वायरस क्या करेगा, शरीर के अंदर डब्ल्यूबीसी जो है ना, डब्ल्यूबीसी, उन्हीं को तो बोलते हैं सिक्योरिटी गार्ड शरीर के जो है, डब्ल्यूबीसी की रोगों के खिलाफ लड़ने की क्षमता को कम कर देगा। छोटा सा एक एग्जांपल लेकर चलता हूं। मान लीजिए कि आप स्वस्थ हैं और आप स्वस्थ हैं और आप सर्दी में कभी भी शादी समारोह में चले जाते हैं या पार्टी में चले जाते हैं यहाँ पे, और वहां पर जाके आप आइसक्रीम वगैरह कुछ खा लेते हैं, तो आपको पता है कि सर्दी में अगर आपने आइसक्रीम खा ली तो इस, इस ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, आपको कोल्ड ही तो होगा ना। लेकिन कोल्ड होगा तो क्या है, आप यानी कि फ्री माइंड से खाते हैं। क्यों? आपको क्यों पता है? क्योंकि शरीर में सिक्योरिटी गार्ड क्या है, शरीर के डब्ल्यूबीसी क्या है, डब्ल्यूबीसी। अगर शरीर बीमार भी पड़ जाता है ना तो डब्ल्यूबीसी शरीर को ठीक कर देती है। क्यों? क्योंकि डब्ल्यूबीसी में यानी कि क्या है, ये इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है बॉडी के अंदर, यानी कि एफिशिएंसी पावर को बॉडी की बढ़ा देंगे। लेकिन अगर एड्स हो जाता है तो वो सिक्योरिटी गार्ड बॉडी के काम करना बंद कर देते हैं। इसका मतलब क्या समझना पड़ेगा आपको, ध्यान रखिए एक चीज को, अगर एड्स हो जाता है तो इसका मतलब इंसान की मृत्यु नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं है। यानी कि उसको बस ये समझना होगा कि अब शरीर के सिक्योरिटी गार्ड मर चुके हैं, सीधी सी बात है। पहले तो आइसक्रीम यानी कि खा लिया करता, यानी कि क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए ज्यादा से ज्यादा कोल्ड होगा, सर्दी होगी, या मान लीजिए फीवर होगा, तो पहले पता था कि ठीक हो जाऊंगा। लेकिन अब सिर्फ ये ध्यान रखना पड़ेगा कि अब एड्स हो चुका है, उसका मतलब एचआईवी वायरस ने डब्ल्यूबीसी की रोगों के खिलाफ लड़ने की क्षमता को खत्म कर दिया है, सिक्योरिटी गार्ड को खत्म कर दिया है। अब आपको सोच समझ के रहना पड़ेगा। यानी एड्स का मरीज पूरे लाइफ टाइम तक जीवित रह सकता है, बस एक बात को समझे तो। किस बात को? कि अब शरीर में सिक्योरिटी गार्ड यानी कि डब्ल्यूबीसी काम नहीं करेगा। अब एड्स के अगर हो जाता है तो आपको सिर्फ यही करना पड़ेगा कि शरीर में कोई बीमारी नहीं लगने देनी है, क्योंकि एड्स ही नहीं कि मृत्यु हो जाए, एड्स ये है, एड्स होने के बाद अगर कोई शरीर में रोग होता है तो वो चलता रहेगा, फिर ठीक नहीं होगा इंसान। अगर एड्स होने के बाद अगर आपकी लाइफ, लाइफ टाइम तक इंसान को कोई भी रोग ना हो, छोटा मोटा कोई भी रोग ना हो, तो वो पूरी लाइफ निकाल देगा, नहीं पता हो। आपको बताऊं मैं इनकी एड्स के बारे में एक पॉइंट और यहां पर, भारत में, भारत में जो है इनकी एक ऐसा गांव है जिसका नाम एचआईवी विलेज दिया गया है। क्या नाम दिया गया है? एचआईवी विलेज। साउथ में गांव पड़ता है, साउथ इंडिया में, एचआईवी विलेज नाम से। और आपको बताऊं एचआईवी के यहां पर कोई फुल फॉर्म वायरस के नाम से नहीं है उस विलेज की, उस गांव की। हर यानी कि भारत में एक ऐसा गांव है जिसका नाम एचआईवी विलेज है और उसकी फुल फॉर्म क्या है? हैप्पी इंडियन विलेज। उसका नाम क्या दिया गया है? हैप्पी इंडियन विलेज। यानी कि एचआईवी नाम का भारत में एक गांव है और उसमें सभी लोग स्वस्थ हैं और भारत के यानी कि बड़े-बड़े डॉक्टर यानी कि बड़े-बड़े एनजीओ और भारत सरकार उस गांव को काफी सपोर्ट करती है, क्योंकि बताया जाता है कि उस गांव में भी सबसे पहले एक व्यक्ति ने उस गांव की शुरुआत की थी। एक व्यक्ति को एड्स हो गया था और उस व्यक्ति को गांव से निकाल दिया गया था। उसने बाहर जाके एचआईवी नाम का एक गांव बसा लिया और उसमें सभी आज तक यानी कि कोई भी किसी इंसान की डेथ नहीं हुई आज तक जो है। यानी इस बात को अभी आप समझिए जो है। तो मैंने क्या बताया बच्चे, इंडिया में एचआईवी नाम का एक विलेज है, हैप्पी इंडियन विलेज। याद रखिए आप इस चीज को जो है, ठीक है। यानी कि एचआईवी नाम का क्या है कि हैप्पी इंडियन विलेज इस नाम का एक गांव भी है। सभी स्वस्थ व्यक्ति हैं इस गांव के अंदर जो है, आपको बता दें इस गांव के बारे में जो है, ठीक है। तो ये एड्स के बारे में मैंने समझाया है आपको कि तो इसका फैलने का कारण यानी कॉज क्या था? मंकी। सबसे पहले मंकी से फैला था। इसका फैलने का कारण क्या बना? बंदर। बंदर से ही एड्स का वायरस आया था, ठीक है। और ओरिजिन पहले से आपको मैंने बता ही दिया है कहां पर, अफ्रीका में सबसे पहली महिला को। दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी एड्स की नाइजीरिया में है और वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट एड्स डिजीज की संख्या भारत में है, आपको बताएं जो है, ठीक है। हाँ, ये भी एक दुर्भाग्य की बात है, यानी कि विश्व में सबसे ज्यादा एड्स के पेशेंट कहाँ है? नाइजीरिया अफ्रीका में। और ये second largest, second largest population of AIDS disease in a India, ठीक है। वर्ल्ड के अंदर बात की जाए कि सेकंड लार्जेस्ट एड्स डिजीज के बारे में पूछ ले आपसे कि विश्व में भाई दुनिया में दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला एड्स की अब एड्स के रोगियों की आबादी वाला देश कौन सा है? भारत है, ठीक है। हाँ, तो यहां पर यानी कि फर्स्ट यानी कि तो दुनिया में अफ्रीका के अंदर पूछ लिया आपसे कि अफ्रीका में भी कहां फैला था, तो नाइजीरिया में। तो मैं यहां लिख देता हूं, मैं दुनिया में first time AIDS disease originated in Nigeria. और नाइजीरिया कहां पड़ता है? अफ्रीकन कंट्री है। कहां पड़ती है? African country. Africa को मदर ऑफ डिजीज, रोगों की मां का नाम दिया गया है, ठीक है। हाँ, दुनिया में सबसे ज्यादा रोग कहां फैलते हैं? अफ्रीका में, ठीक है। तो बच्चे एड्स के बारे में रिमाइंड करवा देता हूं एक मिनट के लिए फटाफट आज ही आप जो है, मैंने क्या बताया सबसे पहले कि एड्स डिजीज फुल फॉर्म क्या है? एक्वायर्ड अमीनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। इसके वायरस का नाम क्या है? HIV, human immuno deficiency virus. सिर्फ ह्यूमन अमीनो वायरस नहीं बोलेंगे, क्या बताया? ह्यूमन अमीनो डेफिशिएंसी वायरस बोलेंगे। और भारत में एक एड क्या है? एचआईवी नाम का एक विलेज है, हैप्पी इंडियन विलेज, ठीक है। ऐसा बताया जाता है कि एक व्यक्ति को एड्स था और उसको उसके गांव से निकाल दिया गया था और उस व्यक्ति ने बाद में जाके एक गांव की स्थापना की और भारत में एड्स के पेशेंट को इनवाइट किया, जो भी एड्स के रोगी हैं, ताकि उनको लोग दूसरी नजर से न देखें। वहां पर इन उस गांव में उसने इनवाइट किया, पूरा गांव बसा दिया उसने एचआईवी नाम से, और सभी लोग स्वस्थ हैं, स्कूलों में भी जा रहे हैं, काफी एनजीओ भी सपोर्ट कर रहे हैं, भारत सरकार भी इसको सपोर्ट कर रही है, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान रखिए आप जो है।
और इसके टेस्ट का नाम क्या है? एलिसा। एलिसा की एलिसा की फुल फॉर्म क्या है? एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट बस। सर्वप्रथम दुनिया में एड्स कहाँ फैला? अफ्रीका में एक महिला को फैला, महिला ने बंदर का मांस का इस्तेमाल किया था और यानी इसका फैलने का कारण मंकी यानी कि बंदर था, ठीक है। First time AIDS disease originated in Nigeria. दुनिया में सबसे पहले एड्स कहाँ फैला? अफ्रीका के नाइजीरिया में। और second largest population of AIDS disease, दुनिया में दूसरी सबसे ज्यादा एड्स के रोगियों की संख्या कहाँ पर है? भारत के अंदर। फर्स्ट I mean की वर्ल्ड में नाइजीरिया में, सेकंड है इंडिया के अंदर जो है, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिए आप। और एड्स के बारे में बताना चाहूँगा यहाँ पर बच्चे मैं, मैंने आपको मैंने क्या बताया एड्स के बारे में कि एड्स के अंदर क्या बताया था, एड्स में डब्ल्यूबीसी की क्या हो जाती है, रोगों के खिलाफ लड़ने की क्षमता, रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या हो जाती है बच्चे, कम हो जाती है, इसमें कम हो जाती है। और डब्ल्यू डब्ल्यूबीसी की भी कौन सी सेल, टी लिम्फोसाइट सेल मर जाती है बॉडी के अंदर, जिनको आर्मी ऑफ ह्यूमन बॉडी कहा जाता है। मैंने अभी भी मैंने आपको मैंने बताया, ठीक है, इनको आर्मी मैन कहा जाता है। तो ये है। और लास्ट टाइम आपको मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा यहाँ पर कि एड्स के बारे में क्या बताया मैंने। अगर किसी को एड्स है तो उसका ऐसा नहीं कि उसकी मृत्यु हो जाएगी। मैंने क्या बताया बच्चे, एड्स का मतलब ये है अगर किसी को एड्स हो जाए और एड्स होने के बाद कोई रोग हो और वो लंबे समय तक चलता रहे, वही एड्स है। छोटा सा एग्जांपल, किसी को एड्स है और किसी को कोल्ड हो गया, जुकाम, और जुकाम चलता रहे, उसी को एड्स कहेंगे। किसी को एड्स हो जाए, उसके बाद एड्स होने के बाद बुखार हो जाए और वो बुखार ठीक ना हो, चलता रहे, उसी को एड्स। क्यों? क्योंकि पहले जब आप स्वस्थ थे ना, तब आपको जब बुखार होता था और भाई तब क्या है, वो कोल्ड होता था, तो शरीर को ठीक करता था डब्ल्यूबीसी। देखिए जब मानव शरीर यानी कि स्वस्थ होता है, यानी कि जब भी इंसान स्वस्थ होता है उस टाइम अगर उसको कोई रोग हो जाता है ना, तो उस टाइम तो डब्ल्यूबीसी ठीक करती है बॉडी में, क्योंकि डब्ल्यूबीसी को बॉडी का डॉक्टर कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? It is also called a doctor of a human body. मानव शरीर का डॉक्टर किसे कहते हैं? डब्ल्यूबीसी को। छोटा सा एग्जांपल बताऊं आपको मैं एक समझाने के लिए, तो भगवान ने इंसान को बनाया तो उस टाइम डॉक्टर नहीं थे, शरीर में ही डॉक्टर डाल दिए जिनका नाम था डब्ल्यूबीसी। अगर इंसान बीमार पड़ जाएगा तो शरीर को कौन ठीक कर देगा? डब्ल्यूबीसी। तो क्या है, एक स्वस्थ इंसान, स्वस्थ इंसान अगर बीमार पड़ जाता है तो शरीर को डब्ल्यूबीसी ठीक कर देती है। सर्दी में चाहे बेधड़क आप आइसक्रीम खाते हैं, कुछ भी करते हैं, क्यों? तो आपको पता है कि शरीर में सिक्योरिटी गार्ड है, वो ठीक कर देगा, यानी बीमार होंगे तो ठीक हो जाएंगे डब्ल्यूबीसी। लेकिन एड्स हो जाए तो उस मरीज को ये समझना पड़ेगा कि अब एड्स हो गया है तो इसका मतलब डब्ल्यूबीसी सिक्योरिटी गार्ड मर चुके हैं, अब काम नहीं करेंगे। और एड्स होने के बाद अगर इंसान को कोई रोग ना हो तो पूरी लाइफ निकाल देगा वो। तो यही एड्स है, इसको समझिए, यानी एड्स होने के बाद कोई रोग नहीं होने देना है, बस इस बात को यानी कि क्लैरिटी कर दें। किसी मरीज को अगर एड्स हो जाता है तो यह समझना पड़ेगा उसको कि एड्स होने के बाद कोई रोग नहीं होने देना।
क्योंकि एड्स होने के बाद अगर कोई रोग हो गया फिर वो चलता रहेगा, बॉडी में डब्ल्यूबीसी के नंबर कम होते जाएंगे, इंसान के धीरे धीरे मृत्यु हो जाती है। और एड्स होने के बाद अगर इंसान कोई रोग न होने दे, शरीर में कोई भी रोग न होने दे, तो पूरी लाइफ निकाल देगा वो, ठीक है। हाँ, क्योंकि मेन मैटर डब्ल्यूबीसी का है शरीर के अंदर जो है। एड्स होने के बाद अगर कोई रोग ना हो तो पूरी लाइफ निकल जाएगी, और एड्स होने के बाद कोई रोग हो जाता है तो वो चलता रहेगा। यही एड्स है। तो एड्स रोग नहीं है कोई भी, रोगों की जड़ है। मेरी बात समझ गए आप लोग? एड्स को रोग नहीं कह सकते, रोगों की जड़ कहेंगे, ठीक है। हाँ, इसकी मेडिसिन वगैरह के बारे में बात करेंगे हम लोग जो है, यानी कि आज का हमने इतना ही काफी किया है। देखिए बच्चे, डब्ल्यूबीसी का टॉपिक मैंने आपको अच्छे से ब्रीफ से बता दिया। आज मैंने आपको कैंसर डिजीज के बारे में बताया है, और किसके बारे में बताया है मैंने, एड्स से डिजीज के बारे में बताया है। इसकी यानी कि मार्केट्स में यानी कि मेडिसिन जो आई थी जो है एड्स की लास्ट टाइम में, तो उसका नाम था त्रुवदा। क्या नाम था? त्रुवदा। तो त्रुवदा मेडिसिन किसकी है? एड्स की ये के मेडिसिन है। लेकिन एड्स की कोई एक मेडिसिन नहीं है, काफी मेडिसिन है, लेकिन ये लास्ट टाइम जो है यानी पॉपुलर हुई थी ये मेडिसिन एड्स की। तो त्रुवदा के बारे में आप ध्यान रखिए, ये भी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एड्स से रिलेटिव। वर्ल्ड के अंदर एड्स को जागरूक करने के लिए क्या कर दिया है, यानी कि एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स दिवस बनाया जाता है। क्या बना, क्या बनाया जाता है? एक, एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे बनाया जाता है। और पूरे वर्ल्ड के अंदर world UN AIDS, world UN AIDS से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है दुनिया में। यूएनओ ने क्या बनाया है? यूएन एड्स, यूएन एड्स से ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यानी कि पूरे वर्ल्ड में इसका प्रचार करने के लिए। भारत क्या करता है? एक दिसंबर को, भारत एक दिसंबर को एड्स दिवस के ऊपर, एड्स डे के ऊपर रेड रिबन एक्सप्रेस ट्रेन चलाता है। याद रखिए इस चीज को भी आप या बच्चे जो है, ये इंपॉर्टेंट बात है। यानी कि एक दिसंबर को इंडिया में रेड रिबन एक्सप्रेस ट्रेन चलती है दिल्ली से। ये एक साल में पूरे भारत में एक चक्कर लगाती है, मेन मेन स्टेशनों के ऊपर रुकती है और उसके बाद चलती रहती है। इसमें एड्स के पेशेंट के लिए क्या है, बिल्कुल फ्री में, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज है, ठीक है। और ये सिर्फ जागरूकता अभियान के लिए चलाई गई है, पूरे भारत में एक साल में एक चक्कर लगाती है। जैसे कि साइंस एक्सप्रेस ट्रेन चलाई थी भारत ने, वो दो साल में एक चक्कर लगाती है पूरे भारत का। ऐसे ही एड्स के ऊपर कौन सी रेड रिबन एक्सप्रेस। क्यों? अब एक चीज को लास्ट समझ लीजिए आप जो है, इंडिया में अगर क्वेश्चन आ जाए, इंडिया में एड्स को कंट्रोल करने के लिए, एड्स कंट्रोल करने के लिए कौन सा ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है? तो उसका नाम क्या है बच्चे? उसका नाम है नेको डिपार्टमेंट। कौन सा डिपार्टमेंट? नेको डिपार्टमेंट। इसकी फुल फॉर्म क्या है? नेशनल एड्स कॉर्प, यानी कि नेशनल एड्स से यानी क्या है नेको की फुल फॉर्म में ध्यान रखिए आप जो है क्वेश्चन ये आ सकता है नेशनल एड्स से कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, यानी कि ये क्वेश्चन पूछ सकता है। और नेको की यानी कि इसका भाई सिंबल क्या है, यहाँ पर रेड रिबन, ऐसा ये सिंबल है, ये क्या है रेड रिबन। क्वेश्चन पूछ लेगा एड्स का सिंबल क्या है, एड्स को रोकने के लिए इसका सिंबल का प्रयोग किया गया रेड रिबन। और नेको डिपार्टमेंट नेशनल एड्स से कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, यानी तो ये संगठन जो है वो क्या करता है, एड्स को कंट्रोल करता है, नहीं बताओ भारत के अंदर नेको डिपार्टमेंट, ठीक है। हाँ तो हम यानी कि सॉरी यानी कि यहाँ कॉर्पोरेशन यहाँ आएगा बच्चे, बाई बाई फॉल्ट बोल दिया मैंने, national AIDS control organisation, national AIDS control organisation जो है बाई फॉल्ट जो है मैंने यानी कि यहाँ पर यानी कॉर्पोरेशन बोल दिया, ठीक है। हाँ तो ये मैंने एड्स की पूरी की डिटेल मैंने बता दी है, मेडिसिन से लेकर इसका टेस्ट तक जो है, ठीक है। आज का बच्चे, आज का ही हमारा इतना काफी है। सभी बच्चों को यानी कि एक बार फिर से धन्यवाद, सभी को नमस्कार जो है।